पियम मोदी देश की राज़तानी को एक बड़ा गिफ्ट देने वाले हैं वो आने वाले छे महीनों में दिल्ली को ये तोफ़ा देने वाले हैं केंद्रे सडक परिवहन मंत्री नितिन गढकरी ने कहा है कि पीएम मोधी अगले छे महीनों में कई राजमार्गों का उत्खाटन कर बड़ा उपहार देंगे जिससे दिल्ली के लोगों को यातायाद जाम और प्रदूशन से मुक्ति मिलेगी इसके अलावा नितिन गटकरी ने कहा कि मोधी सरकार ने पिछले दो साल में दिल्ली के बुनियादी धांचे में विकास के लिए 40,000 करोड से अधिक का बजट लिया है प्रधान मंत्री मोधी अगले छे महीनों में दिल्ली को कई राजमार्गों का तोफा देंगे जिसके चलते दिल्ली को ट्राफिक जाम से मुक्ती मिलेगी और प्रदूशन भी कम होगा नितिन गटकरी ने बताया कि दिल्ली से मेरट जाने वाले NH24 के विकास के लिए 6,000 करोड रुपे का बजट आवंटित किया गया है ऐसे में इस हाइवे के बनने से गाजिपूर का कूड़े का पहाड इसमें इस्तेमाल हो जाएगा जो कि दिल्ली की जंता के लिए बड़ी रहत होगी साथी धोलाकुआ से जैपूर, मुकर्बा चौक से पानिपत और द्वारका एक्स्प्रेस वे और नौर्थ वेस कॉरिडोर के लिए भी केंदर सरकार ने बड़ा बजट आवंटित किया है नितिन गटकरी ने बताया कि केंदर में मोधी सरकार आने के बाद सड़क निर्मान के कारे में अभूत पूर्वत तेजी आई है इस सरकार से पहले हर रोज मैज 2 किलोमीटर की सड़क बनती थी नेकिन मोधी सरकार आने के बाद हर रोज 28 किलोमीटर की सड़क बन रही है